So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज का वीडियो होने वाला है XRP token के बारे में। चलेंगे XRP के चार्ट पे और बताऊंगा आपको प्राइस एक्शन की कैसे वर्क कर रही हैं चीज़ें, कौन से सपोर्ट्स रह गए नीचे और कौन से ऊपर रेजिस्टेंस लेवल्स हैं जो अब XRP को फेस करने वाले हैं। प्लस बिटकॉइन की बात करेंगे जिसने लास्ट कल रात से लेके अभी तक नियरली $2,200 से ऊपर का डंप देखने को मिला है, उसके बारे में बात करेंगे। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, टेक्निकल होने वाली है। कोशिश करें कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड येस, प्लीज़ वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि लाइक से यार हमको सपोर्ट मिलता है एंड हमारा जो वीडियो है और लोगों तक पहुंचती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। सो अब सीधा शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस टाइम करंटली BTC का प्राइस 46,000 की रेंज में आ चुका है, 46,904.15, जो कि 1.06% से नेगेटिव है लास्ट 24 आवर्स में। डोमिनेंस में माइनर इंक्रीज देखने को मिला है, 45.54 चल रही है। बट जो ये BTC के डंप है इसकी वजह से हमको बाकी ऑल्ट मार्केट बिल्कुल लो देखने को मिली है। एंड अगर मैं overall crypto currency market cap की बात करूँ तो अभी $2.01 ट्रिलियन है, जो कि कल से 2.74% से डाउन है। एंड अगर आप ट्रेड वॉल्यूम की बात करें तो उसमें हमको 3.71% का इंक्रीज इसलिए देखने को मिला कि प्रॉबेबली जो ये सारी हलचल हुई है उसके करके लोगों ने कईयों ने पैनिक सेलिंग की होगी, कईयों ने इन्वेस्टिंग की होगी, उसकी वजह से डोमिनेंस हमको 43.90 देखने को मिल रही है अगर हम बात करें तो कॉइन मार्केट कैप में, जो कि 0.13% से अप है लास्ट 24 आवर्स में। बिटकॉइन जिसने हमको देखने को मिला कि सबसे 46,897 पे ट्रेड कर रहा है, एथेरियम 3,105 पे, कार्डानो 2.59 पे आ गया। और अगर हम टॉप गेनर्स लूजर्स चेक कर लेते हैं, टॉप गेनर्स पे रेवलिन कॉइन जो कि 5% से अप है लास्ट 1 our में भी, उसके बाद टेजोस, माना ने अच्छा पंप किया है, डेकरेट ने, और उसके बाद जिलिका, एमडेक्स, और उसके बाद आपको सारे स्टेबल कॉइन्स देखने को मिलते हैं। बट अगर लूजर्स की बात करें, एवलांच ने 15% नेगेटिव देखा है, हीलियम 11% नेगेटिव, टेरा लूना 11%, थॉर रून आप देखो 10% नेगेटिव देखने को मिला है। बट हम बात करेंगे अभी XRP की इस वीडियो में और बिटकॉइन की। XRP से शुरू करते हैं। XRP का करंटली सीन चल रहा है $1.12 चल रहा है एंड 3.37% से डाउन है। ज़्यादा वॉल्टिलिटी देखने को नहीं मिली, XRP एक ही रेंज में मूवमेंट कर रहा है। लोस की बात करूँ तो आपको 1.11 देखने को मिला है, हाइस की बात करें तो 1.19 देखने को मिला है। बेसिकली लोस पे 1.10 के आसपास देखने को मिला था आपका एरिया, और वैल्यू डाउन है तो ऑब्वियसली मार्केट कैप हमको 3.39% से डाउन देखने को मिलेगी। और ट्रेड वॉल्यूम 11.31% से डाउन इसलिए है क्योंकि हमको लास्ट वन डे में जो BTC का प्राइस एक्शन देखने को मिला है वो कुछ खास नहीं मिला है, वो नेगेटिव्स में था, तो इस करके आपको जो है ट्रेड वॉल्यूम यहाँ से डाउन साइड पे जाती हुई दिख रही है। अब अगर मैं बात करूँ थोड़ा कि चल क्या रहा है तो सीधा चलते हैं ट्रेडिंग व्यू पे और प्राइस एक्शन की बात करते हैं। तो मैंने आपके साथ ये चार्ट शेयर किया हुआ था जो है XRP का। मैंने आपको उस दिन बताया था कि जब से इसने 15th को इसने ये जो सीन किया था ऊपर 1.35 के पास जो इसने एक रेजिस्टेंस को टेस्ट किया था, वहाँ से प्राइस हुआ रिजेक्ट।
और ये इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते आ रहा था। मैंने बोला था XRP एक बहुत अच्छे मूव के लिए तैयार हो रहा है अगर BTC stable रहता है, बट BTC बीच में आपको सबको पता है डंप दिखा गया, बहुत गंदा डंप, जिसकी वजह से हमको XRP में कल से लेकर अब तक काफ़ी डंप देखने को मिला है। एंड जो प्राइस है उसने अपनी एक सपोर्ट लेवल 1.21 उसको ब्रेक किया, एंड जो 1.18 जो काफ़ी 1.18 जो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था इसको भी ब्रेक किया। एंड करेंटली इसके नीचे ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे इसको सपोर्ट 1.19 1.09 पे देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हैं लोस पे भी 1.10 ही गया है। तो जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल जो मैं देख रहा हूँ वो है 1.09, जहाँ पे इसको अच्छी सपोर्ट देखने को मिल रही है। एंड प्रॉबेबली इसके नीचे ये ना जाए। अगर ये इसके नीचे जाता है तो आपको 1.06 बेसिकली 1.03 से लेकर 1.06 का एरिया, ये वाला जो एरिया है आपको यहाँ पे आता हुआ दिख सकता है। बेसिकली यहाँ पे इसकी कंफर्मेशन हो सकती है, यहाँ पे ये सपोर्ट ले सकता है, ये वाला एरिया जहाँ पे XRP को सपोर्ट मिल सकता है। बट अगर और मार्केट करेक्शन लेता है, अगर बिटकॉइन जाता है 45,000 तक अगर, तो आप प्रॉबेबली 1.03 से लेके $1 का एरिया भी एक अच्छा जोन हो सकता है जहाँ पे आप सोच सकते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Again not a financial advice, आपको हम आप सबको तो हम डिटेल्स देते हैं, बट हम we are not a financial adviser. तो आप रिस्क मैनेजमेंट आपका है, आपने कैसे इन्वेस्ट करना है ये आप लोग डिसाइड करें कि आप कितना अमाउंट इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं अगर आप करना चाहेंगे। बात करूँ अगर मैं 1.18 की रेजिस्टेंस की, तो इसका लेवल I think एक तो यही रहेगा, बट यस ये यहाँ पे इसके बाद अगर मैं एक ये लाइन ड्रॉ करूँ तो बेसिकली 1.18 से लेकर 1.19 का ये जो एरिया है यहाँ पे ये फेस करने वाला है एक रेजिस्टेंस। तो इसका जब ये ऊपर जाएगा तो प्रॉबेबली पहले तो सबसे जो मैं बात कहूँ इसको यहाँ पे नियर अबाउट 1.13 के पास, 1.1377 के आसपास जो मूविंग एवरेज है 4 आवर चार्ट पे 100 मूविंग एवरेज का यहाँ पे रेजिस्टेंस इसको फेस करना पड़ेगा। सो ये एरिया एक होने वाला है जहाँ पे ये थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है एंड उसके बाद आपको रैली करता हुआ दिख सकता है। अगर बिटकॉइन स्टेबल होता है तो 1.18 की तरफ जाता हुआ आपको ये दिख सकता है। वंस it breaks 1.18 से 1.9195 का एरिया जैसे ये ब्रेक होगा, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 1.21 का एरिया काफ़ी जल्दी ब्रेक करके ये रैली कर सकता है। अगेन ये जो रेजिस्टेंस लेवल है ऊपर की तरफ 1.30 को टेस्ट कर सकता है। यही था सारा मेरा जो है मैटिक का सीन और सॉरी XRP का scene. And I do hope आपको समझ आ गई होगी कि XRP का परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है। एंड ये है सारा क्लैरिटी XRP के लिए। एंड अगर मैं बात करूँ थोड़ा BTC के बारे में, तो मैं BTC के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि सीन क्या चल रहा है। बेसिकली BTC ने कल बहुत अच्छी रैली दिखाई हमको। BTC की क्लोजिंग मेरे एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया जो कि 48,300, जो कि मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि मैं वॉच कर रहा हूँ, वहाँ उसके ऊपर भी मिली थी। बट उसके बाद रात को एक मैनिपुलेटिव डंप देखने को मिला, जब इसने 49,300 का एरिया है उसको बस एक बार ही इसने टेस्ट किया। अगर मैं शॉर्टर टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा आपको, एक ही बार टेस्ट किया और यहाँ से सीधा डंप हुआ। और ये डंप कुछ खास बहुत मैनिपुलेटिव सा लगा मेरे को।
जो कहाँ पे आके रुका है, 49,300 से लेके आपको ये देखने को मिला 46,560 के आसपास। अगर मैं एक कैंडलस्टिक की बात करूँ तो 46,900 के आसपास आपको ये देखने को मिला है। एंड इसकी जो क्लोजिंग हुई है बेसिकली 46,933 जो मेरा एक सपोर्ट लेवल था उसके नीचे हुई है। बट हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये जो 130 की अब कैंडल क्लोजिंग हो चुकी है, ये इसके नीचे तो हो चुकी है, बट जो 530 होनी है अब ये इसके ऊपर हो और हमको ये प्रोसीड करता हुआ देखना चाहिए एक अच्छी ट्रेड वॉल्यूम के साथ 47,800 के एरिया के आसपास। अगर ये नीचे जाता है तो एक लेवल मैं वॉच कर रहा हूँ, ये नियर अबाउट बनता है 46,400 के आसपास का लेवल है ये बनता है, जिसको मैं एक नोट कर रहा हूँ कि यहाँ पे सपोर्ट मिल सकती है। अगर ये भी ब्रेक होता है तो जो एक सपोर्ट लेवल मैं और देखूँगा वो रहेगा 45,813 का, और अगर ये भी ब्रेक होगा तो फिर हम शायद नीचे जा रहे हैं। बट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर मैं इसको वन डे चार्ट पे लेके जाऊँ तो वन डे चार्ट पे आप ये लाइन देख सकते हो। एक सेकेंड, इसको डिलीट करें पहले। यस, तो आप ये लाइन देख रहे होंगे, तो ये है 200 डे की मूविंग एवरेज, और ये बहुत इंपॉर्टेंट रहती है और ये बहुत स्टेबल है और मतलब कि it is one of the most important. और इसका लेवल एग्जिस्ट करता है 46,000, नियर अबाउट 46,019 के। एंड ये जो लेवल है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर मार्केट डंप देखने को मिलता भी है हमें, अगर प्राइस यहाँ से नीचे आता भी है तो 46,000 के एरिया के बाद हमको बाउंस ऑफ देखने को मिलना चाहिए अगेन 47 के एरिया में। अगर ऐसा नहीं होता तो हम फिर शायद लोअर लेवल्स जा रहे हैं, क्योंकि जो 200 डे मूविंग एवरेज है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्रिटिकल वन है। हम सबको पता है कि कितना स्ट्रगल किया था जब बिटकॉइन ने इसको रीगेन करना था, और इतना स्ट्रगल करने के बाद ये रीगेन हुआ है। एंड अब इसको लूज़ करना नहीं चाहेंगे बुल्स, तो बुल्स अपना पूरा तैयारी करके बैठे होंगे इसको रिक्लेम करने के लिए। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो मैंने आपको बताने थे जिनका आपको ध्यान रखना है। एंड अगेन अगर मैं बात करूँ, मैंने ऑर्डर बुक चेक की थी BTC की, तो जो ऑर्डर बुक पे मेरे को सीन देखने को मिल रहा है काफ़ी हैवी बाय ऑर्डर्स लगे हुए हैं 46,500 के आसपास। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमको जंप देखने को मिल सकता है इवन 45,800, बेसिकली 46,000 पे भी हमको बहुत अच्छे बाय ऑर्डर्स देखने को मिल सकते हैं। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमको जंप देखने को मिलेगा। अगेन अगर बियर्स हैवी होते हैं तो फिर हमको देखना पड़ेगा कि कैसे चीज़ें वर्कआउट करती है। बट अगेन अभी बिल्कुल बराबरी में चल रही है गेम। हालांकि कल रात से लेके बियर्स का जो है हैवी रहा प्रेशर, बट अभी जो है प्राइस ने जो है सपोर्ट ले लिया है एक जगह पे, एंड हम उम्मीद करते हैं कि आगे ऐसे ही रहे। एंड यही था सारा इस वीडियो में, एंड I do hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो करें लाइक, शेयर अपने दोस्तों के साथ और उनको बताएं कि क्या सीन चल रहा है मार्केट में BTC और XRP के रिलेटेड। एंड येस, चैनल पे नए हैं, चैनल पे पहली भी नहीं आए हैं तो चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट सबसे पहले पता चले। हम डेली बेसिस पे क्रिप्टो एनालिसिस करते हैं, क्रिप्टो वीडियोस, क्रिप्टो न्यूज़ आती है, सब कुछ आता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।